बिहार में एंडिये में चल रही सीट बटवारे की गर्मा गर्मी अब खतम हो गई है क्योंकि बिहार में एंडिये के बीच सीटों का बटवारा हो गया है जिहां बता देए कि हाज़पूर सीट को लेकर बिहार में अंदर गटक दलो की जो लराई है वो जो रो सोरो पर चल रही थी क्योंकि एक ही परिवार के दो लोग हाज़पूर सीट की मांग कर रहे थे लेकिन ऐसे में इन सब के बीच आज प्रेस कॉनफरेंस करके एंडिये के सीटो के बटवारा है वो हो गया है एंडिये में सामिल गटक दलो के बीच का सीटो का बटवारा जो है वो हो गया है दिल्ली में गटबंदन में शामिल दलो की बैटक में सीट स्वेरिंग का परपाल उठ रहे थे गडवन्धन में सामिल दलों के बीच सीट बतवारे को लेकर सहमती नहीं वन पा रही थी यहीं वज़ा थी कि बीजय पी के तरफ से जारी की गई उमिधवारों की दोनों ही लिस्ट में बिहार की सीटों के लिए उमिधवारों का नाम diyorum नहीं क्या गया था विपक्षी दलों का कहना था कि एंडिये के भीतर कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है जिसका करतीजा है कि सीट सेरिंग पर पेच नहीं सुलच पा रहा है दिल्ली में सोंबार को सीट बटवारे को लेका रंधिम दौर की बादशीत की गई एंडिये की बैठक में जदियों के तरफ त्युमीज कुश्वाहा राश्टिय लोग मोचा के अध्यक्त उपेंद्र कुश्वा हैं एंडिये में सीट सेरिंग का जो फॉर्मूला तै हुआ है उसके मुताबिक बीजेपी बिहार की 17 लोग सभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी जबके नितिश कुमार की पार्टी जदियों 16 सीटों पर लोग सभा चुनाव में अपने उमीदवार उतारेगी वहीं अगर चिराग पास्वान की पाची की बात करें तो चिराग की पाटी लोचपा राम विलास के हिस्से में पाच सीटे आई हैं जिसकी मांग चिराग पास्वान काफी दिनों से कर रहे थे कुश्वाह के पाटी राष्टिय लोग मोर्चा एक सीट और जीतनरम मांजी की पाटी हिंदोस्तानी अवाम मोर्चा लोग सभा की एक सीट पर चुनाव लड़ेगी लेकिन इन सब के बीच चिराग पास्वान के एक और मांगती ही हमें लोग सभा के चुनाव में पाच सीट चाहिए तो एंडिय में सीट सेदिंग का फॉर्मुला भी तैह हो गया है चिराग पास्वान को पास सीट बे मिल गई है तो वहीं पश्रुपति कुमार पारस को लो झाल